सब्सक्राइस बार करेंगे वैंक परक autob unload on the दिस्क्राइब सब्सक्राइब के डिशुरा के नियू पृक्ट कउट्ट अर्म में डिस्कृस्च खुरेंगे बेंक के एक्जाम्स हो रहे हैंम्स हुन या PGDFs के exam हो, उन सभी में new pattern के English questions पूछे जा रहे हैं और उसमें काफी variation आ रहा है, जितने भी sets में exam होता है उन सभी set में अलग-अलग तरह के questions और अलग तरह के pattern पूछे जाते हैं और ये एक बहुती puzzling situation है students के लिए, उनको समझ में नहीं आता है इन questions को किस तरीके से tackle किया जाए और किस तरीके से इनको accuracy के साथ कम से कम टाइम में किया जाए तो ये मैं एक series start कर रहा हूँ, new pattern questions की और इस channel पर English and Wanted channel पर मैं इस series continue रखूँगा जब तक ये सारे banking exam चल रहे हैं तो इसकी मदद से आप ये new pattern questions को banking exams में accuracy के साथ और असानी से कर पाएंगे तो चलिए देखते हैं इन questions को देखें ये एक phrase replacement का question है और इसमें ज़्यादातर situations में कुछ इस तरह के questions दिये जाते हैं जिसमें काफी सारे aspects आपके grammar के और आपके vocabulary के चेक किये जाते हैं जातर situation में technical questions है technical statements जो है उनको उठाया जाता है और उनको question के रूप में दिया जाता है जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे एक ये question लिया गया है जियोग्रफी से तो इस तरह के questions इसने लिये जाते हैं तकि student इनको देख के थुड़ा सा confused हो जाए और को समझ में नहीं आए और यहाँ पर आपके self confidence का भी चेक किया जाता है examiner के दौरा लेकिन इस तरह के questions में देखे क्या होता है कि ये जरूरी नहीं है किसी भी student के लिए किसी भी student के लिए कि इस पूरे sentence का मतलब उसको समझ में आए या सारे words जितने भी यहाँ पर दिये हैं जैसे true एक word दिया है embedded एक word दिया है कि आपको इस पूरे sentence का meaning पता हो या सारे words के meaning पता हो यदि पता हो तो बहुत ही अच्छी बात है लेकिन examiner आपसे expect क्या कर रहा है examiner आपसे ये expect कर रहा है कि आपको applied English की अच्छी knowledge है और उसको आप apply कर सकते हैं अपने अपनी day-to-day working में तो इस तरह की sentence इसमें देखिए क्या करना है आपको जैसे यहां पर आपने पढ़ा the monsoon true with embedded cyclonic circulations are brewing low pressure area to the bay देखिए bay हम किसको बोलते हैं जैसे आपने सुनावगा बंगाल की खाड़ी bay of Bengal ठीक है और ये तो आपको पता ही होगा कि जो pressure area बनता है जिसकी वज़े से सारी situations create होती है मांसून आता है हवाएं चलती है तो वो क्या होता है वो बंगाल की खाड़ी पर उसकी situation क्या होती है बंगाल की खाड़ी के ऊपर actually low pressure area या high pressure area बनता है ठीक है अपने basic geography पढ़ी हो तो उसके according इसमें देखिए यहां पर इस बाले पाथ को ये जो bold बाला पाथ है इस बाले प and low pressure area over the way ठीक है तो बंगाल की खाड़ी के ऊपर इस तरह के low pressure area बनते हैं ये about या off जो proposition है ये इसमें नहीं आएगा ठीक है और इसमें आपका सही answer होगा third ये third जो option है ये सही है इसमें और first and second इसमें गलत है तो इसमें answer क्या होगा आपका only third is correct यानि second जो है वो आपका answer अब देखिए first में first दिया है और second option में third दिया है third option में second दिया है यानि third option को second में रखा गया है ये होता है cable student को confuse करने के लिए तो यहाँ पर आपका जो सही answer होगा वो होगा second only third is correct अब आपको इन सारे words का meaning और sentence का meaning जानने की ज़रूवत नहीं है यदि आप जान लेते हैं त इतना time नहीं रहता कि आप सारे questions को पूरा-पूरा पढ़ें उसका अर्थ निकाले और उसके बाद आप करें ठीक है 40 second का almost आपको time मिलता है examination hall में क्योंकि अब तो 20 minute की window आ गई है तो 20 minute के window के according 30 question आपको करने है 20 minutes में मतलब 40 second में आपको एक question करना है तो इस तरह का question 40 second में आप कर सकते हैं यह आप practice अच्छी करते हैं और concentration के साथ focus के साथ इन questions को करते हैं तो 40 second में इन questions को किया जा सकता है तो यहाँ पर आपका जो answer होगा वो होगा second ठीक है बैसे truncated का मतलब shortened होता है ट्रो एक तरह का ditch या गड़ा type का होता है या tunnel बोल सकते हैं लेकिन इस पूर unless the center shows some tough love and pushes through reform a few new proposal to tackle banks NPA problem will only remain a cosmetic measure देखें आप इसको आप किस तरीके से करेंगे unless the center shows some tough love and pushes through reform a few new proposal to tackle banks NPA problem will only remain a cosmetic measure देखें इस sentence का थोड़ा समय मतलब बताता हूँ इस एक idea यह लग रहा है कि bank का जो NPA है ठीक है non performing assets जो है जो loans होते हैं जो bad debt होता है ऐसे इस तरह के जो करजे होते हैं जिनको बापिस लेना बहुत मुश्किल होता है bank के लिए उनको हम बोल non performing assets और दो तिन चीजे इसमें और आती है non performing assets में ठीक है तो यहां पर non performing assets की बात हो रही है और इसमें यह बोला जा रहा है कि जब तक government एक tough love tough love का मतलब क्या होता है एक idiom है tough love का मतलब होता है कि कोई ऐसा काम करना जिसमें instantly तो किसी व्यक्ति को बुरा लगे लेकिन long run में उसके लिए वो फाइदे मंद हो उसका हम बोलते है tough love तो यहां पर यह बोला जा रहा है कि जब तक center जो है वो tough actions नहीं लेगा तब तक NPA की problem solve नहीं होगी और वो cable और cable एक cosmetic measure रहेगा मतलब बाकी दूसरी चीज़े एदी बैंक करेगा तो cable वो एक बहारी change आएगा उसमें एक basic और fundamental change नहीं आएगा जब तक वो कुछ reform नहीं करेगा ठीक है तो यह इसका मतलब निकल रहा है तो unless the center shows some tough love and pushes through देखें पुसेज थ्रू इसलिए सही है यहां पर क्योंकि हम यहां पर center की बात कर रहे हैं तो center जो है वो singular है तो इसलिए पुसेज थ्रू reforms अब देखें reforms जो होंगे वो एक reform नहीं होगा banking sector में वो काफी सारे reform होंगे और उसकी वज़े से ही change आएगा तो इसमें सही क्या होगा देखें पुसेज थ्रू reform यह गलत इसलिए होगा क्योंकि reform नहीं आएगा यहां पर reforms होंगे काफी सारे reforms होते हैं जो सुधार की जो क्रिकरिया होती है उसमें काफी सारे reforms होते हैं एक reform नहीं होगा क्या कि एक reform आपने कर दिया और बैंक के NPA की जो problem है वो solve हो गई यहां पर देखिए process through reforms some new proposal यहां पर सम दिया है तो सम के बाद यह प्लूरल में आना चाहिए लेकिन सम के बाद यहां पर यह proposal दिया है तो यहां पर reforms तो सही है लेकिन यहां पर यह proposals होना चाहिए क्योंकि यहां पर यह सम दिया हुआ है यह है आपका applied grammar तो applied English को यहां पर examiner आपको चेक कर रहा है ठीक है अब यहां पर देखिए pushes through reforms any new proposal ठीक है tough love and pushes through reforms are any new proposal to tackle banks and PA problem will only remain a cosmetic measure तो any new proposal से यहां से पूरा पूरा इसमें सेंस निकल राइ सेंट को लगा के आप पड़ते हैं तो उसका अर्थ बिल्कुल सही निकलेगा unless the center shows some tough love and pushes through reforms any new proposal to tackle banks and PA problem will remain a cosmetic measure जब तक आप tough DCN नहीं लेंगे और जब तक आप एक reform के लिए प्रपोजल नहीं लाएंगे जब तक तब तक दूसरे जो पाए हैं वो केवल एक cosmetic measure की तरह काम करेंगे एक दिखावटी या भारी या सुपरफीसल मेजर की तरह वो काम करेंगे मेजर मतलब होता है ओपाए ठीके तो पुसेज थूर रिफॉर्म्स any new proposal तो यहां पर आपका जो यह भी मनें बता दिया किस तरीके से यह गलत है और यह भी मनें बताया किस तरीके से गलत है तो यहा यह पर यहां पर देखते हैं देखें to give the US President his due और यहां पर यहां पर तब यह हम देखते हैं के विए यूस प्रेज़ीन और घ्रेट को credit को credit देने के लिए या उनको due देने के लिए अब देखे यहाँ पर चुकि has been का हम प्रियोग कर रहे हैं तो इसलिए इसमें has been के बाद हम क्या लगाते हैं has been के बाद हम verb की आइंजी फॉर्म लगाते हैं ठीक है तो एक तो यह concept है यहाँ पर has been के साथ आपको verb की कौन सी फॉर्म लगानी है इसके लाब एक phrasal verb है carried off, carried over, carried out तो चुकि यहाँ पर promises की बात हो रही है तो election promises को हम क्या करेंगे election promises को जो हमने election में promise किया है कि हम ऐसा करेंगे इस नीती को अपनाएंगे, इस policy को implement करेंगे, तो promises को हम carry out करेंगे, मतलब उनको हम implement करेंगे, ठीक है, तो promises के लिए carry over or carried off, यह जो phrasal verbs से यह गलत रहेंगे ठीक है, carry out का मतलब होता है किसी चीच को implement करना अब देखें, चुकि हम यहाँ पर has been has been helping verb को use कर रहे हैं इसके साथ आपको ing form चाहिए तो carried over, यह तो third form में है, यह गलत ही दोनों की दोनों ठीक है, carrying out सही रहेगा, और carrying out का meaning भी होता है implement करना यदि इसको आप ing form में कर भी देते हैं carried over को, तो भी वो गलत होगा carry out सही रहेगा और carry out भी आपको ing form में चाहिए, क्योंकि has been भी वहाँ पर लगा हुआ है all his election promises तो यहाँ पर आपका third आपका सही है और इसमें आंसर होगा only third is correct ठीक है इस तरीके से इन questions को आपको करना है, applied English actually इस समय पूछी जा रही है और इससे संबंदित questions banking exam में पूछे जाते हैं तो grammar की knowledge भी जरूरी है लेकिन applied grammar को आपको किस तरीके से use करना है यह इसमें पूछा जाता है चलिए, next question देखते हैं और यहाँ पर देखते हैं किस तरीके से हम कर सकते हैं ITA chairman Azam Monam said that the wages of the workers wages मतलब मजदूरी जो होती है workers की of the tea industry had been historically determined through negotiations with the unions and the former agreement to this effect was signed on April 1st 2014 for three years and has since expired अब आपको देखें काफी लंबा question है पूरे question में आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है इसमें trick क्या है इसमें आपको केबल main part पर दिमाग लगाना है देखें, यहाँ पर एक agreement की बात हो रही है और यहाँ पर एक term दिया है April 1st 2014 यानि यह जो agreement sign हुआ है यह past में हुआ है तो यहाँ पर हम former agreement नहीं बोलेंगे former word नहीं आता agreement के लिए agreement के लिए last word आ सकता है last agreement ठीक है, former word agreement के साथ नहीं जाता तो यहाँ पर आप last agreement लगा सकते हैं और यहाँ पर देखिए to this effect to this effect एक phrase है जिसका मतलब होता है कि इस चीज को हमने उसके द्वारा implement कर दिया ठीक है, जैसे आपने कोई काम किया और उसके बाद आपने एक notice निकाल दिया कि उस notice में यह जो काम किया है इसके बारे में आपने लिख दिया उस notice में, कि इस काम को कर दिया गया है तो to this effect का वो मतलब होता है कि यहाँ पर जो unions के साथ जो agreement किया गया उसको sign किया गया, ठीक है तो यहाँ पर आपका जो सही answer होगा, वो होगा, the last agreement to this effect इस phrase में हम that नहीं बोलते हैं to that effect, ठीक है late agreement का कोई sense नहीं है कि late agreement या former agreement इन दोनों से ही आप eliminate कर सकते हैं last agreement आप बोल सकते हैं to this effect, तो इसमें only first is correct, ठीक है चलिए आगे देखते हैं, over the last week several airlines have come up with discounted fare offer देखे, over the last week over का मतलब होता है during the last week पिछले सफता के दोरान, यानि पिछले सफता कीस में बात हो रही है पिछले सफता में जो काम हुआ है ठीक है, उसकी यहां पर बात हो रही है, several airlines यहां पर several के बाद airlines आया है, जो की plural नाउन है जो की सही है, तो airlines जो की plural है इसलिए यहां पर हैब आया है सही है, हैब के साथ यहाँ पर third form आई है, come, come, came, come, सही है, come up with का मतलब होता है, किसी चीज के साथ मैदान में उतरना, किसी offer के साथ मैदान में उतरना या आना उसके साथ, come up with, ठीक है, तो come up with भी सही है यहाँ पर, discount, discounted fair offer, देखे, एक तो होता है discount offer, और यह होता है discounted fair offer, यदि आप यहाँ से fair क वो होगा discount offer, normally हम बोलते हैं discount offer, लेकिन चुकि fare को, यानि किराय को discounted किया गया है, इसलिए इसको हम बोलेंगे discounted fare offer, जो की सही है, तो इस पूरे sentence को देखिए, airlines यहाँ पर several है, तो airlines है, जो की सही है, airlines plural noun है, तो plural verb आगई यहाँ पर, ठीक है, है, हैप के बाद third form आईगी, तो come up with third form है, कम यह third form है, ठीक है, discounted fare को discount किया गया है, इसलिए discounted fare offer, तो यह पूरा जो sentence है, यह सही है, और इसका answer जो होगा, वो होगा, no correction required, अब हम इन वाले sentences को देखते हैं, कि इन में क्या गलती है, देखिए, यहाँ पर चुकी several लगा हुआ है, इसलिए airlines इसमें आए, airline नहीं आएगा, यह sentence गलत हो गया, आप देखिए, airlines have been coming up with discounted, अब यह sentence देखिए, यह grammar के साफ से सही है, क्योंकि have been के साथ हम verb के ng form लगाते हैं, जो कि सही है, लेकिन यहाँ पर इस phrase को देखिए आप, over the last week, during the last week, मतलब पिछले सपता की दोरान कुछ airlines ने discounted fare offer निकाले हैं, पिछले सपता के दोरान, airline ने discounted fare offer निकाले हैं और वो काम खतम हो चुका है, क्योंकि वो काम जो हुआ है, वो पिछले सपता हुआ है, over the last week, ठीक है, पिछले सपता वो काम हुआ और अब वो काम खतम हो चुका है, यदि आप यहाँ पर have been बोल इसके लाबा यहां पर इंडिकेट किया जा रहा है कि दूरिंग द लास्ट वीक पिछले सब्ता के दोरान कुछ एर लाइंस जो हैं वो डिसकांटेट फियर ओफर के साथ मार्केट में आई हैं तो इसलिए हम है भी यहां नहीं लगा सकते हाला कि कि यहां पर देखिए अयर लाइन सेंटेंस व्लय है असलिए यह गलत कि है तो यह तीनों हैंने बताय कि यह गलत क्यों हैं और इसन जो आफका आंसर होगा वो नुह प्रिक्ष भूगा तो इस तरीके से इन questions को आपको tackle करना है जरूरी नहीं है कि आप पूरा question पढ़ें जरूरी नहीं है कि सारे word meaning आपको पता हो और नहीं ये examiner आपसे expect करता है तो इसलिए इस तरह के questions के लिए concentration और focus के साथ इन questions को करना है और इन questions को देखके इनसे डरने की जरूरत नहीं है काफी सारे student इनको देखके थोड़े nervous हो जाते है चीयों को आपको समझना है चीयों से डरना नहीं है यदि आप ऐसा करते हैं तो इन questions को आप आसानी से आप कर सकते हैं इस तरह के questions की बहुत detailed practice मैं अपने e-course में कराता हूँ और यदि आप हमारा e-course जोइन करना चाहते हैं IBPS PO 2018 के लिए तो इस number पर आप उससे बात कर सकते हैं और इन सभी courses के links भी आपको नीचे description box में मिल जाएंगे तो वहां से भी हमारे e-courses को, e-classes को आप जोइन कर सकते हैं और mobile पर laptop पर PC पर घर बैठे शांती के साथ बिना किसी disturbance के exam-oriented तरीके से आप तरियारी कर सकते हैं अब देखे एक ये question है, ठीक है और ये पैरा जंबल का एक नया pattern है इसमें यहां पर कुछ phrases दिये हैं जैसे over due to actually इसमें over नहीं होगा मेरे साब से गलट टाइप हो गया है, ये due to due to delays in finding employment in recent years and that students are unable to service loans a senior executive director of a public sector bank said there has been not much job creation ठीक है, इसमें आप देख सकते हैं इसमें तीन ये श्लैस दिये हैं ठीक है, एक श्लैस यहां पर दिया है तो कुछ parts इसमें दिये हैं ठीक है, अब इन सारे parts को मिला के इस पूरे जो अलग-अलग fragments हैं इन अलग-अलग fragments को मिला के आपको एक coherent passage जो आपको बना रहा है लेकिन इसमें जो option है, पाँच option है इसमें देखिए, एक, दो, तीन, चर, पाँच option है तो इसमें meaningful तरीके से logical तरीके से phrases को connect करना है तब ही आप उस sentence को साही तरीके से मिला पाएंगे इसमें आप यह मान सकते हैं कि अलग-अलग opinions हैं या अलग-अलग बिचार हैं या लग-अईडियाज हैं उन सारे ideas को एक coherent तरीके से एक logical तरीके से आपको एक single idea में connect करना है अब आप यहाँ पर देखिए due to delays in finding employment and that students are unable to service loans in recent years देखिए इस sentence को यदि आप पढ़े हैं तो क्या मतलब है इसका due to delays in finding employment employment पाने में देर हो जाना and that यहाँ पर यह that किसले लगा हुआ है and that students are unable to service loan in recent years that का को यहाँ पर sense नहीं है यहाँ पर आप ऐसे बोल सकते हैं कि चुकी उनको जॉब देर से मिल रहा है इसलिए वो लोन को नहीं चुका पा रहा है लेकिन यहाँ पर यह that लगा के कोई sense नहीं बन रहा है इसका देखिए due to delays in finding employment and that students are unable to service loan actually यह जो चीज है यह इसका reason है चुकी उनको देर से जॉब मिल रहा है इसलिए वो लोन को नहीं चुका पा रहा है तो इसलिए that का यहाँ पर कोई काम नहीं है आप ऐसे बोल सकते हैं कि due to delay in finding employment students are unable to service loans in recent years ठीक है तो इस तरीके से यह that का यहाँ पर कोई काम नहीं है तो इसको जो sentence pattern है इसको गलत तरीके से लेखा गया है यह आपका आंसर नहीं हो सकता यहाँ पर due to delays in finding employment and that students are unable to service loans in recent years a senior executive director of a public sector bank said there hasn't been much job creation अब जो senior executive director जो है वो public sector bank का वो बोल रहा है कि there hasn't been much job creation तो यहाँ पर यहाँ पर in recent years जो है यह गलत है यह phrase students are unable to service loans in recent years इसकी position actually यहाँ पर नहीं होगी यह sentence का sentence गलत तरीके से mix कर दिया गया है तो यह आपका गलत हो जाएगा अब second पढ़ते हैं देखे sentence यहाँ इन दोनों से शुरू हो सकता है क्योंकि senior executive कोई बात बोल रहा है तो इसको पढ़ते हैं a senior executive director of a public sector bank said there hasn't been much job creation in recent years ठीक है देखिए उसने दो बात बोली है a senior executive director of a public sector bank said उसने कहा क्या कहा there hasn't been much job creation in recent years एक तो उसने यह बात बोली है और उसके बाद उसने जो दूसरी बात बोली है उसको हमने that से सुरू किया है ठीक है दौनों sentences को चुकि यह अलग से point निकल के आया है तो इसलिए इसको हम that से सुरू करेंगे and that students are unable to service loans दो बात में बोली हैं उन्होंने executive director ने कि there hasn't been much job creation in recent years पिछले कुछ सालों में job creation का काम जो हुआ है वो कम हुआ है in recent years पिछले कुछ सालों में job creation का काम कम हुआ है and students are unable to service loans service यहां पर verb की तरह यूज हुआ है student loan को repay नहीं कर पा रहे है due to delay यहां पर देखिए यह sentence भी बिल्कुल meaningful लग रहा है due to delays in finding employment चुकि employment नहीं मिल पा रहा है और उसमें देरी हो रही है इसलिए वो loan को service नहीं कर पा रहे है और loan को वो service इसलिए नहीं कर पा रहे है क्योंकि students को जो job मिल रहा है वो देर से मिल रहा है और job creation जो हुई है वो पिछले कुछ सालों में कम हुई है तो यह sentence सही है इसमें लेकिन आगे के और sentence हम पढ़ते हैं और सीनियर एक्जेक्टिव डारेक्टर ऑफे पबलिक सेक्टर बैंक सेड देर हैज हैज बीन नॉट मज जोब क्रियेशन द्यू टू डिलेज इन फाइंदिंग एंप्लोईमेंट देखें यह बिल्कुल मीनिंग लेस है यहाँ पर हम बोल लाए है कि जोब क्रियेशन में मतलब जोब क्रियेशन नहीं हुआ है किस वज़े से क्योंकि डियू टू डिले इन फाइंदिंग एंप्लोईमेंट बिल्कुल ही मीनिंग लेस है कि जोब क्रियेशन और फाइंदिंग एंप्लोईमेंट का कोई रिलेशन नहीं है जौब क्रियेशन नहीं हो रही है इसका रीजन क्या हो सकता है इसका रीजन तो ये होगा करान् Sabbath नहीं डाली जा रही है जानस जाना सटा पर चैनली जा रही है लेकिन यहां पर क्या बोला जा रहा रहा है इन सारे sentences को आप detail में पढ़ना और इसमें दमाख आप लगाना देखें यहां से पढ़ते हैं इन recent years a senior executive director of a public sector bank said मतलब public sector bank के director ने recent years में कहा है देखें इसके लिए यहां पर आप recent years नहीं बोलेंगे यहां पर आप recently बोल सकते हैं कि recently उन्होंने कहा है recent years नहीं बोलेंगे recent years तो तब बोलेंगे जब कोई एक एक लेंदी सी, एक लंबी सी कोई घटना होगी, ठीक है, उसके लिए आप recent years बोल सकते हैं, लेकर उन्होंने कहा है, तो कहने के लिए recent years हम नहीं बोलेंगे, कहने के लिए हम तो recently बोल सकते हैं, इन recent years, a senior executive director of a public sector bank said, there hasn't been much job creation and that students are unable to service loans due to delay in finding employment, ये sentence correct तो है, लेकिन partially correct है, क्योंकि in recent years की वज़े से ये sentence का structure जो है, वो गड़बडा गया है, इसका initial part, जो 20% part है, वो गलत है, बाकी remaining part इसका सही है, अब यहां पर देखिए, due to delay in finding employment in recent years and that students are unable to service loans, a senior executive director of a public sector bank said, there hasn't been much job creation, इस sentence को पढ़ने से ये लगता है, क्योंकि student loan को नहीं चुका पा रहे हैं, इसलिए job creation नहीं हो पा रहा है, जो कि logically गलत होगा, ठीक है, तो इस पर आप दमात लगाएं, और यह sentence भी पूरी तरीके से गलत है, तो यहां पर जो सबसे सही structure है, सबसे meaningful structure है, वो है second, तो इस question का जो answer होगा, वो होगा आपका second, ठीक है, यह एक बिल्कुल नए पैटन का question है, और इस तरह के questions अभी हाली में, जो SBAE clerk और PO के exam हुगा है, उसमें पूछे गए हैं, अभी recent time में जितने भी exams हुए हैं, जैसे SBAE clerk, SBAE PO, इन सभी के papers मैं solve करवा हूँगा इस channel पर, और आपको अलग-लग तरीके के जो patterns पूछे जा रहे हैं, वो सारे patterns के साथ मैं familiarize कराऊंगा, और उनकी tricks बताऊंगा, कि किस तरीके से उनको आपको tackle करना है, और किस तरीके स accuracy के साथ और questions को आपको करना है, अब एक question ये है, इसमें हम देखते हैं, ठीक है, over the best practices in governance, the ranking of states on the basis of ease of doing business as it helps to evaluate on a regular basis is a good exercise, अलग-लग phrases है, इन phrases को आपको set करना है, और एक meaningful sentence आपको बनाना है, यहाँ पर देखते हैं, the ranking of states on the basis of ease of doing business is the best practice, ठीक है, यहाँ पर इसमें helping verb missing है, the ranking of states on the basis of ease of doing business is the best practices or maybe the best practices in the governance, यहाँ पर एक helping verb चाहिए है, वो missing है, तो यह sentence हो गया आपका गलत, अब हम आगे पढ़ते हैं, on a regular basis is a good exercise, on a regular basis एक exercise नहीं है, on a regular basis तो हम किसी काम को करते हैं, it's not a kind of exercise, on a regular basis is a good exercise, तो यह sentence सुरू में ही आपका गलत हो गया, ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, as it helps to evaluate, as से हम normally sentence start नहीं करते, क्योंकि as a conjunction है, जिसका आर्थ होता है, since या because, यह sentence गलत हो गया, आगे हम पढ़ते हैं, यह दो sentence बचे हैं, the ranking of states, on the basis of ease of doing business, on a regular basis, is a good exercise, इसमें helping verb दी है, और यहाँ पर हम ranking of states की बात कर रहे हैं, on the basis of ease of doing business, किस state में business को करना सरल है, उसके basis पर हम states की एक ranking बना रहे हैं, और इस काम को यदि हम regular basis पर करते हैं, तो, it can be a good exercise, ठीक है, यह एक अच्छी exercise हो सकती है, क्यों हो सकती है, यहाँ पर इसका reason दिया है, as का मतना होता है reason, as it helps to evaluate the best practices in governance, यह ब्लकुर सही है, क्योंकि यदि आप ranking of states बनाते हैं, regular basis पर इस काम को करते हैं, तो एक exercise होगी, इस काम को करना एक exercise होगी, और यह एक अच्छी exercise होगी, यह, it's a good exercise, why it's a good exercise, because it helps to evaluate the best practices in governance, क्योंकि उससे मैं पता पढ़ेगा कि governance के अंदर best practices क्या है, किस तरीके से हम ranking को सुधार सकते हैं, और यदि ranking किसी state की नीचे है, तो वो नीचे क्यों है, तो यह sentence यहाँ पर आपका पूरी तरीके से सही है, लेकिन हम आगे भी पढ़ते हैं, और इस sentence को देखते हैं, अब देखिए, governance की जो best practices होती है, ठीक है, वो अपने आप में कोई exercise नहीं है, उसको आप exercise नहीं बोल सकते, ठीक है, जैसे किसी चीज़ को आप कोई rules and regulation बनाते हैं, और इन चीज़ों को आप apply करते हैं, तो that is not an exercise, the best practice of governance on regular basis is good exercise, as it helps to evaluate the ranking of states, मतलब यहाँ पर sentence को उल्टा कर दिया गया है, यहाँ पर यह बोला गया है, कि governance की जो best practices हैं, ठीक है, उससे हमें ranking सुधारने में, या states की जो ranking बनाने में मदद मिलेगी, जो की गलत है, तो fifth question को थोड़ा उल्टा कर दिया गया है, logically इसको उल्टा कर दिया गया है, और यहाँ पर यदि आप logically सोचे हैं, तो fourth number का sentence है, वो पूरी तरीके से सही है, और यह इसका सही answer होगा, तो इस तरीके से इस video class में मैंने 7 question लिये हैं, दो type के लग-लग pattern के questions लिये हैं, और इस तरह के नएरे pattern के questions मैं इस चैनल पर upload करता रहूँगा, तो इसलिए यदि आप first time आप इस चैनल पर आए हैं, तो इस चैनल को आप subscribe करें, इस video को like करें, जाया शादा आप like करें, आप like करेंगे तो मेरा motivation बढ़ेगा, और मैं इस तरह से और भी इस तरह के videos डालूँगा और आपकी help करूँगा, क्या आप किसी भी banking exam में या PGDF exam में आसानी से English के section को कर पाएं, और select होएं उसमे PGDF exam में और IVPSPO exam आ रहा है, और यदि systematic तरीके से, detail तरीके से आप bankPO exam की तैयारी करना चाहते हैं, कोई chances आप नह लिंक मिलेगा, वो description box में मिल जाएगा, वहां से direct जाके, bank pro के नाम से एक e-course है, उसको आप join कर सकते हैं, और कोई भी आपको problem आती है, तो इस right पर नीचे जो number दिया हुआ है, उस number के थुरू आप उससे कभी भी contact कर सकते हैं, 9893719933, इस number पर आप उससे contact कर सकते हैं, तो इस video class में इतनी, अब मैं आप से मिलूँगा, next video class में, thank you